Hi everyone, assalamualaikum, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसी रेसिपी जो शायद ही आपने कभी बनाई होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को बनाना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह है कुमड़े का पौधा, यानी जिसको हम सीताफल बोलते हैं, पम्पकिन, ये उसका फ्लावर है। तो आज हम इसी की रेसिपी बनाएंगे। तो जिसमें फल लगा हुआ है उसे हम नहीं तोड़ेंगे और जिसमें नहीं लगा है उसको हम तोड़ लेंगे। तो यहाँ पे हमने फ्लावर जो है तोड़ लिया है और देखिए सात से आठ हमने फ्लावर तोड़ा है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली हर नई रेसिपी का सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। अब मैं इन फ्लावरों को अच्छे से वॉश कर लूँगी और वॉश करने के बाद हम इसके पीछे का जो ये डंडल है इसको हम तोड़ कर निकाल लेंगे और बहुत ही केयरफुल निकालना है ताकि हमारा फ्लावर जो है टूटे नहीं। और ये रेसिपी जो है हमारी मदर की है, इसको हम लोगों ने बचपन में खाया था, तो मैंने सोचा कि चलो एक बार इसे ट्राई ज़रूर करते हैं इस रेसिपी को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फ्लावर के बीच में ना एक सीड्स होता है, तो इसको भी हम इस तरीके से निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे सीड्स जो है फ्लावर से निकाल लिए हैं। अब मैं ले लूँगी एक बाउल। अब इसमें डालेंगे एक cup बेसन और बेसन डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च कुटी हुई। आप चाहें तो इसकी जगह लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अजवाइन डालेंगे वन बाई फोर टी स्पून, हल्दी पाउडर डालेंगे हाफ टी स्पून। अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक डालने के बाद अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक स्मूथ सा इसका बैटर रेडी करेंगे। पानी थोड़ा ही थोड़ा डालेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े। और आप, आप देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देते हैं बारीक कटा हुआ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं और जो नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑयल गरम है और फ्लावर को बेसन में डिप करके उसके हम पकौड़ी तल लेंगे इस तरीके से और फ्लेम को हाई रखेंगे तभी ये क्रिस्पी होगा, क्योंकि ये फ्लावर जो है बहुत ही हल्का होता है और पतला होता है। तो हमें फ्लेम को लो करने की ज़रूरत नहीं है, हम इसे फुल फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे तभी ये क्रिस्पी बनेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही कम टाइम में पकौड़े जो हैं बनकर रेडी हो चुके हैं। तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं सर्विंग डिश में। इसी तरीके से हम बाकी के सारे पकौड़े तल कर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे सारे पकौड़े जो हैं तल चुके हैं और हमारी प्लेटिंग भी हो चुकी है।
इस रेसिपी को आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। अब आप किसी भी चटनी या सॉस के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो आज की हमारी ये रेसिपी कैसी लगी आपको? अगर अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलें। और आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी बनाने का। और आपने अभी तक मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो कर लें, प्रोफाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.